हेलो फ्रेंड्स, आप सभी लोगों को priya'r kitchen में बहुत बहुत स्वागत है। तो आज देखिए मैं आप लोगों के सामने लेकर आई हूँ dahi bengan का रेसिपी, चाहे masala bengan कुछ भी बोल सकते हैं। तो इसको तो हम dahi bengan का नाम देंगे। तो ये जो रेसिपी है बहुत सिंपल तरीका से हमने बनाया है। तो चलिए देख लेते हैं ये dahi bengan को हमने कैसे बनाया है। सिंपल इंग्रेडिएंट्स है, सिंपल तरीका है, कम तेल मसाला यूज़ करके हमने जो है इसको बनाया है। तो चलिए फटाफट से देख लेते हैं। उससे पहले आप लोगों का ये वीडियो अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल में नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल बटन को भी क्लिक कीजिए ताकि जैसे ही मैं नया वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपके पास पहुँच जाए। तो चलिए, तो इधर देखिए सबसे पहले हमने लिए हैं 200 ग्राम के करीब बैंगन है। ये जो छोटा साइज़ का बैंगन होता है, masala bengan बनाने के लिए छोटा साइज़ का बैंगन ही जो है परफेक्ट है। तो इसको हमने धो के साफ कर लिया है।
आप चाहे तो बैंगन को इस टाइप से भी काट सकते हैं, लेकिन मैं जो हूँ इसका डंठल को अलग कर देंगे। कट करने के बाद जो है इसको बीच में से एक काट लगा देंगे ताकि बैंगन के अंदर जो है मसाला भी जाए, इसीलिए अंदर में एक काट लगा रही हूँ। तो देखिए मैंने जो है कुछ इस तरह से बैंगन को काट किया है। आप चाहे तो इसका जो डंठल है इसको भी रख सकते हैं, देखने के लिए अच्छा लगता है, लेकिन मैं जो है डंठल को निकाल दूँगी। तो चलिए ऐसे ही करके जो है सब बैंगन को हम काट लेते हैं। तो इधर देखिए बैंगन हमने सब काट लिया है, कुछ इस तरह से है। तो अभी जो है इसके लिए हम मसाला तैयार करेंगे। तो उसके लिए देखिए हमने एक यहाँ पे एक मीडियम साइज़ का प्याज और एक मीडियम साइज़ का जो है टमाटर लिए हैं। इसको हमने जो है अच्छे से धो लिया है। तो और दो हरी मिर्च लिए हैं। तो इसको हम जो है थोड़ा सा मोटा मोटा ही चॉप कर लेंगे। करने के बाद इसको जो है हमको प्यूरी बनाना है। तो चलिए दोनों को एक ही साथ में जो है हम प्यूरी बना लेंगे। इसके लिए लेंगे एक मिक्सर जार। तो जार में जो है टमाटर, प्याज और हरी मिर्च को तीनों को एक ही साथ में मतलब प्यूरी बना लेंगे। तो चलिए प्यूरी बना लिया है। और इधर बैंगन को हम जो काट के रखे थे इसमें अभी नमक और हल्दी लगा के थोड़ा सा रख देंगे। तो चलिए इसमें नमक हल्दी लगा लेते हैं। तो इस बैंगन में जो है नमक हल्दी लगा के रख दिया है। और इसमें देने के लिए देखिए यहाँ पे लिए है एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट है और ये दो बड़े चम्मच दही है जिसको हमने अच्छे से फेंट लिया है। और इधर जो है वो मसाला जो हम प्यूरी बनाया है वो है। तो चलिए ये सब इधर रखते हैं। और इधर हम कढ़ाई भी चढ़ा दिया है, कढ़ाई जो है ऑलरेडी गर्म हो गया है। तो अभी जो है बैंगन को फ्राई करेंगे। तो उसके लिए देखिए यहाँ पे एक चम्मच के करीब तेल लिया है। तो मैं सरसों का तेल में ही बना रही हूँ। तेल डाल के तेल गर्म हो गया था तो बैंगन को जो है हम कढ़ाई में डाल दिए हैं। बैंगन को थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे और ज़्यादा फ्राई नहीं करेंगे, थोड़ा सा हल्का सा ही जो है फ्राई करेंगे। फ्राई हो गया देखिए देखिए बैंगन को हमने निकाल लिया है। तो चलिए तेल उसी सेम कढ़ाई में देखिए दो चम्मच के करीब तेल दिया है। तो तेल गरम हो गया, इसमें अभी दे रहे हैं हाफ चम्मच के करीब जीरा, साबुत जीरा है। तो जीरा जो है थोड़ा सा फ्राई हो गया। तो इसमें जो है अभी अदरक और लहसुन था उसको हम डाल दिए हैं। डाल के थोड़ा सा इसको चला लेंगे, मतलब फ्राई नहीं करना है, थोड़ा सा चलाने के बाद ही जो है वो जो हम प्यूरी बना के रखे थे टमाटर, प्याज और हरी मिर्च का, उसको डाल देंगे।
डाल के जो है इसको अभी थोड़ा सा फ्राई करेंगे। और अभी इसी टाइम जो है पाउडर मसाला ऐड कर देंगे। तो देखिए हम इसमें दे रहे हैं हाफ़ चम्मच धनिया पाउडर, हाफ़ चम्मच जीरा पाउडर और हाफ़ चम्मच हल्दी पाउडर। तो दे के जो है ये मसाला को अभी अच्छे से फ्राई करेंगे। और ये जो मसाला है बहुत मतलब छीट रहा है, तो इसके लिए हम इसमें थोड़ा सा मतलब हाफ पिंच के करीब जो है नमक दे दे रही हूँ। ये भी एक किचन टिप्स है, नमक दे देने के बाद जो है मसाला छीटता है, ये छीटना बंद हो जाता है। तो चलिए, चाहे तो आप इसको कवर करके भी फ्राई कर सकते हैं। तो मसाला को जो है बीच बीच में चलाते हुए फ्राई करेंगे जब तक ना मसाला से तेल छोड़ना स्टार्ट हो जाए। तो इधर देखिए मसाला जो है फ्राई हो गया है, इसमें से तेल छोड़ दिया है। तो आप लोग देख सकते हैं कढ़ाई में तेल जो है निकल रहा है। तो अभी जो है इसमें मिर्च पाउडर देंगे, क्योंकि हम मिर्च पाउडर का इस्तेमाल नहीं किए थे अभी तक। मिर्च पाउडर देंगे और जो है हाफ चम्मच जो देंगे गरम मसाला पाउडर। तो देखिए मसाला को अच्छे से फ्राई कर लिया है। तो जो है कढ़ाई को हम गैस का फ्लेम को हम जो है एकदम स्लो कर दिया है। दे के इसमें थोड़ा सा मतलब एक चम्मच के करीब पानी दे दिया है। पानी दे के चलाने के बाद इसमें अभी दही ऐड कर रही हूँ। तो दही को हमने बहुत अच्छे से फेंट लिया था और दही जब मसाला में ऐड करेंगे उस टाइम जो है गैस का फ्लेम को स्लो कर देना है, नहीं जो तो क्या होता है मतलब दही फट जाने का डर रहता है। तो अभी जो है मसाला के साथ दही को अच्छे से मिक्स कर लिया है। मिक्स करने के बाद इसको और फ्राई करना नहीं है, मिक्स करने के बाद ही जो है इसमें पानी ऐड कर देंगे। आपको जिस हिसाब से ग्रेवी चाहिए उस हिसाब से आप इसमें पानी ऐड कीजिए। तो इसमें पानी ऐड कर देते हैं। पानी ऐड करने के बाद इसमें स्वाद अनुसार नमक दे देंगे। हम तो इतना बैंगन के लिए एक चम्मच मतलब नमक दिया है, क्योंकि पहले से ही ऑलरेडी बैंगन में नमक हल्दी लगा के हमने फ्राई किया है। तो मसाला देखिए अभी जो है पूरा पूरी तरह से उबाल आ गया है। तो इसमें अभी बैंगन को डाल देंगे। बैंगन को डाल के इसको ढक्कन लगा के बॉयल होने के लिए छोड़ देंगे। तो इधर देखिए हमारा बैंगन जो है एकदम अच्छे से बॉयल हो गया है, मतलब मसाला भी एकदम गाढ़ा गाढ़ा बन गया है, कलर भी कितना बढ़िया आया है। हमारा जो है dahi bengan, मसाला बैंगन कुछ भी बोलिए बन के एकदम रेडी है। तो चलिए इसका ग्रेवी देख सकते हैं आप लोग कितना एकदम गाढ़ा गाढ़ा बना है। तो इसको अभी निकाल लिए हैं। निकालने के बाद ऊपर से थोड़ा सा धनिया पत्ता दे रही हूँ। आप लोगों को कैसा लगा ये dahi bengan मसाला बैंगन का रेसिपी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। अगर चैनल में नया है तो रेड कलर का बटन को प्रेस करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साइड में जो बेल आइकन है उसको भी क्लिक कीजिए, ताकि जैसे ही मैं नया वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपका फ़ोन में सबसे पहले पहुँच जाए। तो चलिए आप लोगों को थोड़ा सा इसको निकाल के हम दिखा रही हूँ। देखिए प्लेट में निकाल रहे हैं और कितना मसाला गाढ़ा गाढ़ा बना है, है ना। तो देखने के लिए तो अच्छा लग रहा है। आप लोग एक बार बना के ट्राई ज़रूर कीजिए, ट्राई करके कमेंट करना ना भूलिए। तो चलिए फिर मिलते हैं अगला वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and thanks for watching.